हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
ABP News देख रहे हैं आप, साथ आपके मैं हूँ कुमकुम बिनवाल। बड़ी खबर, nagrota में आतंकी साजिश को नाकाम करने के बाद सुरक्षा बलों ने जाँच और आगे बढ़ाई है। nagrota जांच में जुड़ी एजेंसियों ने जम्मू के उधमपुर जिले से चार लोगों को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया है। nagrota हमले से इनके तार जुड़े होने की आशंका है। एजेंसियाँ अब इन चारों से पूछताछ कर रही हैं। चार लोग हिरासत में लिए गए हैं। सीधे लिए चलेंगे आपको हमारे सहयोगी अजय बाचलू के पास, जो कि जब से आतंकी हमला नाकाम किया गया है तब से लेकर अब तक ग्राउंड जीरो से पल पल की जानकारी हम तक पहुँचा रहे हैं। अजय, जो चार लोग हिरासत में लिए गए हैं, क्या उम्मीद इनसे?
देखिए, लगातार कुमकुम इस ये जो आतंकी हमला हुआ है nagrota में, इसके तार जो जोड़ने की कोशिश जो एजेंसीज कर रही हैं उसकी पूछताछ न केवल सीमा पार किस तरह से पाकिस्तान ने साजिश रची उस पर जाँच हो रही है, फिर सीमा पर किस तरह से वो लोग अंदर आए जिसमें एक सुरंग की बात आ रही है वो उस पर जाँच हो रही है। और अब इस जाँच का दायरा बढ़ाकर उधमपुर तक पहुँच गया है। उधमपुर में सुरक्षा एजेंसियों ने चार लोगों को हिरासत में लिया है। माना यह जा रहा है कि इन चारों में से कुछ की इन्वॉल्वमेंट हो सकती है इस हमले में। अब वो इन्वॉल्वमेंट किस स्तर पर है इसकी जाँच लगातार जारी है। क्या वो इन्वॉल्वमेंट लॉजिस्टिकल सपोर्ट की थी, क्या वो जो इन्वॉल्वमेंट वो कोई गाइड का काम था, किस तरह की इन्वॉल्वमेंट है, इस पर लगातार सुरक्षा एजेंसियाँ इन चारों से लगातार पूछताछ कर रही है। लेकिन बड़ी खबर यह कि जम्मू के nagrota में हुए इस आतंकी हमले के तार अब जम्मू से अगले जिले उधमपुर तक पहुँचे हैं, जहाँ से चार लोगों को हिरासत में लिया गया है और लगातार उनसे पूछताछ जो है वो अभी भी चल रही है। जी कुमकुम।
अजय, आप लगातार हमारे साथ बने रहे क्योंकि इसी मामले में एक और अपडेट है, हम चाहते हैं वो भी दर्शकों के सामने हम रख दें। भारत सबक सिखाता है लेकिन पाकिस्तान मानता नहीं। तीन दिन पहले ही nagrota में पाकिस्तान की साजिश को सुरक्षा बलों ने टांग कर रख दिया था। अब पहली बार ABP News संवाददाता अजय बाजलू ने पाकिस्तान में रची पूरी प्लानिंग को रोड मैप की तरह आपके सामने रखा है। हमने आपको समझाया है कि कैसे पाकिस्तानी हैंडलर्स से बाकायदा निर्देश इन चारों को मिल रहे थे।
गुरुवार को जम्मू के nagrota में हुए आतंकी हमले में शामिल आतंकी जम्मू के सांबा सेक्टर से घुसपैठ करने के बाद किन किन जगहों, किन किन टोल नाकों और किन किन पुलिस नाकों से होते हुए nagrota तक पहुँचे, ये हम आज आपको ABP News पर सिलसिलेवार तरीके से दिखाएँगे। हम आपको वो रास्ता भी दिखाएँगे जिस रास्ते से होते हुए ये आतंकी बन टोल प्लाजा तक पहुँचे। हम अभी Jammu-Srinagar राष्ट्रीय राजमार्ग पर है और बताया ये जा रहा है कि गुरुवार को सांबा से घुसपैठ करने के बाद ये आतंकी करीब दो बजे जम्मू पठानकोट नेशनल हाईवे पर पहुँचे थे, जहाँ वो उस ट्रक में सवार हुए थे जिस ट्रक में चावल की बोरियां लादी गई थी और उन चावल की बोरियों के बीच एक कैविटी, एक बंकर बनाया गया था जिसमें छिपकर ये आतंकी जम्मू से srinagr की तरफ जा रहे थे। और तभी अचानक बन टोल प्लाजा के पास सुरक्षा बलों ने जब इन्हें रोका तो एक मुठभेड़ शुरू हो गई जिसमें ये चारों आतंकी मारे गए। सांबा से घुसपैठ करने के बाद जैसे ही वो आतंकी इस ट्रक में बैठे और उनकी मौत का आखिरी सफर शुरू हुआ। सांबा से घुसपैठ करने के बाद सबसे पहले वो आतंकी जम्मू के सांबा जिले के ठंडी खुई में बने इस टोल पोस्ट पर रुके। इस टोल पोस्ट की तस्वीरें उस ट्रक की भी कैद हुई हैं जिसमें यह साफ तौर पर दिख रहा है कि वो ट्रक यहां करीब 90 सेकंड तक रुका। यहां पर उस ट्रक ने टोल कटवाया और फिर यहां से वो जम्मू की तरफ रवाना हुआ। हमारे साथ मंजीत सिंह जी हैं जो यहाँ इंचार्ज हैं।
तो देखा जब वो आया, ट्रक आया, वहाँ पे रुका, ड्राइवर ने मेरे को बोला कि ये पर्ची है, ये पर्ची मेरी चेक करो। तो मैं यहाँ से गया था दो घंटे पहले, तो मैं सर मैं उनको बोला कि ये पर्ची नहीं चलती है, अभी तूने दूसरी पर्ची कटवाना पड़ेगी। तो फिर उसने उसने पर्ची पुर्ची कटवाई और चला गया। पर्ची नहीं।
पर्ची नहीं देखी मंजीत सिंह ने। और जो मंजीत सिंह जी दावा कर रहे हैं कि उसने, जो ट्रक का ड्राइवर है, उसने इनको ये भी कहा था कि वो इसी टोल से दो घंटे पहले निकला था, जिससे ये साफ जाहिर होता है कि जो दो बजे तक का समय है, क्योंकि तीन बज बजकर तिरतालीस मिनट पर करीब पौने चार बजे वो ट्रक यहाँ था, लेकिन उससे ठीक पहले दो घंटे पहले वो ट्रक यहाँ से गया था। ऐसा खुलासा वो चश्मदीद कर रहे हैं जिन्होंने उस ट्रक के ड्राइवर से बात की। तो यहाँ से जो सफर शुरू हुआ, इसके बाद वो ट्रक यहाँ से जम्मू पहुंचा, जम्मू से nagrota पहुंचा और nagrota टोल प्लाजा पर उन, उस ट्रक में शामिल चारों आतंकियों को मार गिराया गया। अब आप ABP News पर आगे देखेंगे कि वो ट्रक जम्मू srinagr राष्ट्रीय राजमार्ग पर कहां-कहां से होता हुआ बन टोल प्लाजा पर पहुंचा। कश्मीर में आगामी जिला विकास परिषद के चुनाव में गड़बड़ी और हिंसा फैलाने के मकसद से गुरुवार को पाकिस्तान से घुसपैठ करके आए चार जैश ए मोहम्मद के आतंकियों ने घुसपैठ करने के बाद अभी तक करीब ढाई घंटे का सफर जम्मू srinagr नेशनल हाईवे पर तय किया था। दिन गुरुवार का था और वक्त सुबह करीब चार बजकर पच्चीस मिनट। जिस ट्रक में ये चारों आतंकी सवार होकर आए थे वो इसी वक्त जम्मू के इस बजालता नाके के पास पहुंचा और यहीं से उस ट्रक के कुछ तस्वीरें जो हैं वो सुरक्षा बलों के हाथ लगी है, जिससे ये साफ होता है कि करीब चार बजकर पच्चीस मिनट पर आतंकियों से भरा हुआ ट्रक इसी नाके से गुजरा। लेकिन इस ट्रक में शामिल चारों आतंकियों और ड्राइवर को ये शायद पता नहीं था कि इसके कुछ ही दूरी पर, इसके यहां से करीब 20 मिनट की दूरी के बाद पर उनका टकराव जो है, उनकी मुठभेड़ होगी और वो चारों आतंकी उसी ट्रक में मारे जाएंगे। अपने अंजाम से बेखबर जैश के ये चारों आतंकी एक ट्रक में सवार होकर अब तक जम्मू srinagr राष्ट्रीय राजमार्ग पर करीब 60 से 65 किलोमीटर का सफर तय कर चुके थे। तीन घंटे में इन आतंकियों ने यह सफर तय किया और जैसे ही ये ट्रक जम्मू के बन टोल प्लाजा के पास पहुंचा, यहां कुछ इसी अंदाज में सुरक्षा कर्मियों ने इस ट्रक को रोका। सुरक्षा कर्मियों को देखते ही इस ट्रक में का ड्राइवर फरार हो गया, जिसके बाद सुरक्षा बलों को कुछ संदेह हुआ और यहीं पर मौजूद jammu kashmir पुलिस और अर्धसैनिक बलों ने उस ट्रक को रोक लिया। जम्मू पुलिस के आईजी मुकेश सिंह ने जैसे ही यहां जिस जगह पर मैं खड़ा हूं, यहां से कुछ ही दूरी पर एक jammu kashmir पुलिस की कमांड व्हीकल खड़ी थी। जैसे ही उस कमांड व्हीकल से jammu kashmir पुलिस के आईजी मुकेश सिंह ने इस ट्रक से में बैठे सभी लोगों को बाहर आने की हिदायत दी और आत्मसमर्पण करने की हिदायत दी, इस ट्रक से, इस ट्रक में बैठे आतंकियों ने फायरिंग शुरू कर दी। सूत्रों ने ABP News को बताया कि इस दौरान करीब 40 ग्रेनेड यहां मौजूद सुरक्षा बलों पर दागे गए और jammu kashmir पुलिस ने फुर्ती दिखाते हुए इस पूरे ट्रक को रोक लिया और इसमें सवार चारों जैश के आतंकियों को बाहर आने का मौका नहीं दिया और लगातार करीब तीन घंटे चले इस encounter में चारों आतंकियों को उसी ट्रक में मार गिराया गया।
तो हमारे सहयोगी ने पूरी टाइमलाइन आपके सामने रख दी कि कहां से ये सफर आतंकियों ने शुरू किया और कहां हमारे सुरक्षा बलों ने उनका ये सफर मौत के लिए अंत कर दिया। इस बीच पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज आने को तैयार नहीं। एलओसी पर सीज फायर का उल्लंघन लगातार जारी है, ड्रोन से भी जासूसी हो रही है। बड़ी खबर यह कि पुंछ के मेंढर सेक्टर में कल पाकिस्तान का ड्रोन देखा गया है। सुरक्षा एजेंसियों के कैमरे में ये कैद हुआ है बाकायदा। जम्मू के पुंछ सेक्टर में कल शाम तीन घंटे तक फायरिंग भी चली। ड्रोन से भारतीय सीमा में घुसपैठ की कोशिश हुई और ये जीता जागता सबूत ड्रोन है इसका। पाकिस्तान सीमा पार करने के लिए रेकी कर रहा है और उसी का ये सबूत तस्वीरों में कैद हुआ है। देखिए ये ड्रोन जो कि पाकिस्तानी ड्रोन है, जासूसी के लिए इस्तेमाल किया गया। पाकिस्तान की फायरिंग में दो आम नागरिक कल घायल हुए थे और फायरिंग की आड़ में क्या ये जासूसी है और जासूसी का सबूत भारत के हाथ लगा है। एलओसी पर लगातार सीज फायर उल्लंघन तो है ही, साथ में ड्रोन के जरिए पाकिस्तान कर रहा है जासूसी। सीज फायर का उल्लंघन, साथ में ड्रोन से जासूसी। चार लोगों को पहले ही हिरासत में लिया जा चुका है उधमपुर से। लगातार अजय बाचलू हमारे साथ बने हुए हैं। अजय, अब ये जिस तरह से पुंछ के मेढर में कल पाकिस्तान का ड्रोन देखा गया, सीज फायर का उल्लंघन भी हो रहा है, ये इस पैटर्न को आगे बढ़ाते हुए पैटर्न पाकिस्तान का?
जी, लगातार पाकिस्तान दरअसल पैटर्न तो है, लेकिन पा, पाकिस्तान में लगातार बौखलाहट है। बौखलाहट काफी स्तरों पर है। पहली बौखलाहट इस बात की कि उनका जो एक बड़ा प्लान था जम्मू में, jammu kashmir के जो जिला चुनाव है उनको उनमें डिस्टरबेंस फैलाने की, उन, उनमें हिंसा फैलाने के लिए, तो वो प्लान सुरक्षा बलों की चौकसी के कारण फेल हो गया। तो यहां पाकिस्तान को एक बार मुंह की खानी पड़ी। उसके बाद लगातार जिस तरह से जांच बढ़ रही है और जिस तरह से लगातार पाकिस्तान पर प्रेशर बन रहा है इस घटना के बाद, तो पाकिस्तान कहीं ना कहीं बौखला बौखलाया हुआ है। और बौखलाहट इसलिए भी ज्यादा है क्योंकि ना तो वो एलओसी से और ना ही अंतर्राष्ट्रीय सीमा से घुसपैठ कर पा, करवा पा रहा है। तो अब ऐसे में पाकिस्तान की कल एक और घटना को अंजाम दिया।
अजय, लेकिन बात जो आपने की डीडीसी चुनाव की, डीडीसी चुनाव के मद्देनजर एक आतंकी साजिश तो हमने नाकाम कर दी, लेकिन कश्मीर में लोकतांत्रिक प्रक्रिया आगे बढ़े इस तरह की कोशिश, इसको नाकाम करने की कोशिश आगे पाकिस्तान और करता रहेगा, इसलिए हमें और सचेत रहने की जरूरत है। तो अजय बाजलू लगातार हमारे साथ बने हुए। अजय, बात सारी कश्मीर में लोकतांत्रिक व्यवस्था में खलल पैदा करने की है और खास तौर पर 370 हटने के बाद ये एक पहली लोकतांत्रिक प्रक्रिया है जिसमें तमाम राष्ट्रीय और क्षेत्रीय दल हिस्सा ले रहे हैं। यही बात खुन्नस में पाकिस्तान के।
जी बिल्कुल, यही बात खुन्नस में है क्योंकि पाकिस्तान कभी नहीं चाहता कि कश्मीर में कोई एक लोकतांत्रिक आवाज उठे और वहां पर कश्मीर में विकास हो, क्योंकि जिस तरह से पाकिस्तान का प्रोपेगेंडा कश्मीर में चलता है, वहां के लोगों को वर्गलाया जाता है, झूठी अफवाहें फैलाई जाती है, विकास का नारा दिया जाता है, वहां विकास नहीं होता, बेरोजगारी है। लेकिन जिस तरह से केंद्रीय सरकार लगातार इस बात पर डटी हुई है कि न, न केवल कश्मीर में विकास होगा बल्कि कश्मीर में जो लोकतांत्रिक प्रक्रिया है उसको बल मिलेगा, और जब एक बार लोकतंत्र कश्मीर में स्थापित हो जाएगा तो जो पाकिस्तान के इशारे पर नाचने वाले नेता हैं या पाकिस्तान की बोली बोलने वाले जो नेता हैं, तो उनकी जो दुकानदारी, सियासी दुकानदारी वो बंद हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं उस उस दुकानदारी के बंद होने से पाकिस्तान का एक जो रोल है वो सिमट कर रह जाएगा और पाकिस्तान कश्मीर के जो हालात हैं उसमें दखल नहीं दे पाएगा, जो हालात जो राजनीतिक स्तर पर होते हैं। तो ऐसे में पाकिस्तान बौखलाहट इस बात से है कि कश्मीर में लोकतंत्र स्थापित ना हो, कश्मीर में विकास ना हो, कश्मीर में जो युवा हैं उनको रोजगार ना मिले, तो ये बौखलाहट है क्योंकि लगातार कश्मीर में हम देख रहे हैं पिछले कुछ सालों से विकास हो रहा है, वहां आतंक की कमर टूट रही है, वहां पर लोकतंत्र स्थापित हो रहा है। तो इन्हीं बातों से पाकिस्तान घबराया हुआ है, जिसका नतीजा अब हम बॉर्डर पर देख रहे हैं। और अब जम्मू शहर में जिस तरह से इस इस encounter में चार जैश के आतंकियों को मारा गया है, यह भी पाकिस्तान की एक बड़ी बौखलाहट का नतीजा है।
जी अजय, इस बात को लेकर तो खुद प्रधानमंत्री ने शाबाशी दी हमारी सुरक्षा एजेंसियों को, लेकिन बात दरअसल ये है कि जिला पंचायत चुनाव में आगे भी इस तरह का खलल पैदा करने की कोशिश आतंकी करते रहेंगे, इसलिए हमें अब डबल चौकस रहना है।
जी जी बिल्कुल, डबल चौकस रहने की बात इसलिए भी है क्योंकि कश्मीर और जम्मू के जो इलाके हैं उनमें आतंकियों के लिए अब डू और डाई की सिचुएशन है, क्योंकि अगर ये चुनाव हो जाते हैं और वहां लोकतंत्र स्थापित हो जाता है, क्योंकि ये पहला मौका है जब jammu kashmir में जिला विकास परिषद के चुनाव हुए हैं। जब से jammu kashmir बना है, jammu kashmir का भारत के साथ विलय हुआ है, तब से इस तरह के चुनाव नहीं हुए हैं। तो ये चुनाव बहुत अहम है क्योंकि इस समय इन चुनाव की महत्वपूर्ण इसलिए भी है क्योंकि जम्मू में अभी कोई पॉलिटिकल गवर्नमेंट नहीं है, पॉलिटिकल गवर्नमेंट नहीं है। यहाँ जो है केंद्र शासित प्रदेश है और यहाँ उपराज्यपाल है। तो लेकिन अब अगर इस तरह से ये पॉलिटिकल सेटअप यहाँ हो जाता है, एक पॉपुलर लोगों की आवाज जो है, जो एक आम व्यक्ति की आवाज है, एक आम कश्मीरी की आवाज है, एक आम जम्मू वाले की आवाज है, वो बुलंद हो जाएगी तो कहीं ना कहीं ये पाकिस्तान को धक्का है।
जी बिल्कुल जी
लेकिन यहां एक और बात मैं बता दूं कि jammu kashmir पुलिस के साथ साथ केंद्रीय जो सुरक्षा बल हैं उन्होंने मोर्चा संभाला हुआ है।
बिल्कुल, और हमारी खुफिया एजेंसियां भी मोर्चा संभाले हुए हैं।
इस इलेक्शन को लेकर लगातार तैयारियां चल रहा है, चल रही हैं।
बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए अजय बाजलू।
बैठ।
इन सब के बीच आप समझ लीजिए कि जब पंचायत चुनाव होते हैं किसी भी राज्य में, किसी भी गांव में, तो आप समझ लीजिए कि बिल्कुल ग्रास रूट में, यानी कि जमीनी स्तर पर लोकतंत्र स्थापित होता है और यही बात आतंकियों को डरा रही है। बहुत छोटा सा ब्रेक।